दोस्तों आप सभी का स्वागत है करेंट अफिर्स फंडा के यूटूब चैनल पर आप सभी को बता दूँ कि IBPS PO के फॉर्म बरने की आज लास्ट डेट है जिन लोगों ने भी फॉर्म नहीं वरा है वो अपने फॉर्म को एडिट कर लें अपडेट कर लें फी पेमेंट कर दें वो सारे काम केबल आप आज की डेट में ही कर सकते हैं और एक चीज और ध्यानगना कि फॉर्म बरने के बाद अपने फॉर्म को डाउनलोड करके जरूर रख लेना पीडिया फॉर्मेट में क्योंकि जब आपका सेलेक्शन हो जाता है तो उस समय पर आपको फॉर्म की जरूरत पढ़ती है बैसे लिंक तब भी ओपन कर दिया जाता है लेकिन अभी से ही आप इसको सेप कर सकते हैं एक चीज मैं आपको और बता दूँ कि जिननों ने फॉर्म अल्लेडी भर दिया है या फिर त्यारी कर रहे है तो दोस्तों अभी प्रक्टिस मॉक का एक फ्री मॉक टेस आईबी पेस प्यों के लिए अबलेबल है और साथ में इनका जो 6 मंद का प्लान है वो 4 डबल लाइन में केबल मिल ला है और यह भी ओफर डिसकाउंट है 849 में प्रो है जो की 12 मंद के लिए अपली केबल रहेगा जिस डेट से आप इसको पर्चेस करते हैं मैं आपको एक चीज और बता दूँ कि यह जो आईबी पेस प्यों के लिए फ्री मॉक एवलेबल है वो दोस्तों अगर आपने नहीं दिया है तो जरूर दे ले और एक चीज मैं आपको और बता दूँ कि यह बेसिकली दो यहाँ पर आपको बीच बीच में टेस्ट और भी एक चीज मैं आपको और यहाँ पर बताना चाहूंगा कि बेसिकली यह जो राइट नहीं हमारा टाइम चल ला है इसमें हमें अपने चीजों को किस तरीखी से और्गनाईज करना है देखो आपको बता है कि आईबी पेस के एक्जाम की डेट और अलेडी एनाउंस हो चुकी अगर हम बात करें कि आपका इबी पेस प्यो का एक्जाम जो है वो कब होगा आप यह देख सकते हैं कि कॉल लेटर्स आपके अक्टूबर में आ जाएंगे और जो पिलिम्स एक्जाम है वो आपका तीन अक्टूबर से बेसिकली स्टार्ट हो रहा है तीन अक्टूबर दस और 11 अक्टूबर ठीके यह तीन डेट बेसिकली दी गई है मल्टिबल सिफ में एक दिन में चार्चार होता है चार्चार सिफ्ट होती है लगबंग तो आप देख सकते हैं कि यहां पर यह लगबंग 12-15 दिन चलने वाला यह पेपर होगा ओके अब हमें दोस्तों अपनी प अगस्त अल्मोस्ट एंड होने वाला है तो आप यह देख सकते हैं कि सप्टेंबर के डेज आप क्यों मिलेंगे प्लस इस मन्त में जो भी यह फोर डेज और सम्तिंग महाँ पर तीन देज मतलब एक बीक आपका ओर है तो अगर हम यह देखें फोर प्लस बन बीक लगबंग से 10 दिन पहले दोगे फिर तो आप यही कहोगे कि इसको सब्मिट कर दें और इसके सोलेशन को देख लें वो स्टेटजी बिलकुल लास्ट के लिए होती है लेकिन अभी आपका पाच बीक का टाइम है लगबंग 35 से 40 दिन का तो आपकी स्टेटजी होनी चाहिए कि alternate days पर ए अगर मैं इस notification की और एक बार move करूँ तो यहाँ पर mains examination 28-11 को है ठीक है मतलब 28 November को तो अगर आप October के first week में एक्जाम देकर आएंगे तो यह आपका October निकल जाएगा फिर November आजाएगा almost end of the October end of the November ठीक है यह आपका exam है अब आप इतना देख लें कि मुझे ऐसा लग रहा है क प्रिलिम्ज के exam को देने के बाद लगबग आपके पास में जो दिन बचेंगे वो near about हो सकते हैं 50 दिन भी ठीक है और 55 दिन भी मतलब इसी के आस पास में ठीक है तो आप यह देख सकते हैं कि पौने दो महिने का time लगबग हमें मिल जाता है वहाँ पर तो दोखों दोस्तों मेंस के लिए आप साथ में दो चीजें continue रखो ठीक है वो मैं आपको बता रहा हूँ एक तो आप अपना quant plus reasoning में एक आपका puzzle format और plus di format इनको करो ठीक है और एक segment मैं ऐसा बता रहा हूँ जिसको आप prisms में भी करोगे आपका मेंस में भी आएगा वो आपका arithmetic का topic ठीक है तो arithmetic को डंग से कर लेना क्योंकि pre में 10 number के आते हैं और जब mains होता है तो बहाँ पर भी दोस्तों ये अपना weightage रखते हैं ठीक है तो इस topic को आप साथ में ले चलना प्लस एक चीज़ और है आपका gk बाला section ठीक है आपका general awareness ठीक है ये general awareness जनरल awareness के लिए आप 6 माईनों का current office लेकर चलेंगे आप इतना समझ लें कि जो November है इसके last में आपका exam है तो पूरा November आपको पढ़ना पड़ेगा ठीक है अब November से पहले आप देख लें कि जो आपका हो गया September, October और August ठीक है ये चार महीने आपके हो गये और इधर पर June और July ठीक है तो आप देख लें कि June और July ये दो पुराने महीने August current चल ला है और साथ में August के current affairs तो हमने भी करवाए है आप हमारे top 300 के आसपास में आपको इससे ज़्यादा ही question मिलेंगे लबग 300 से 500 question हमने करवा रखे है अभी तक ठीक है तो आप playlist नीचे देदूगा आप उसको जरूर देख लें तो आप August को लेकर चले और September, October, November, November तक यह जो चार महीने यह मैं आपको compact format में अब लेवल करा दूँगा monthly भी आएगा और इसके important days जो हैंगे उनका एक आपको वीडियो भी मिल जाएगा ठीक है तो current affairs हम आपको वो करवाएंगे तो आप दो तीन चीज़ें यह films के साथ साथ में चलते चले चले औ और बाकी जब आपका exam हो जाएगा उसके बाद हम mains के proper classes start करेंगे और mains में जो आपको DI और puzzles है वो हमारी ओर से आपको as it is मिलते जाएंगे ठीक है और अभी हमने जो यह 30 days का series स्टार्ट किया इसमें पाच वीडियो जो है क्वांट की upload हो चुकी हैं पाच आपकी reasoning की upload हो और अपनी हाँ त्यारी करते रहें क्योंकि समय almost काफी कम है और जैसा भी 12 September को आप देख सकते हैं कि आपका RRB का exam होगा ठीक हैं बाकी इसी exam के बाद में आपका IBPS PO है तो जैसा भी होता है आप अपने त्यारी करते रहें और हाँ मैंने आपको बताया है कि आप free mock test देना बिल्कुल मत बोलना इसका analysis हम आगे discuss कर लेंगे और अगर आपको यह mock test अच्छा लगता है तो आप यह जो six month और यह जो 12 month वाला package है आप यह लेना चाहें ले सकते हैं आपको उपर optional है अगली वीडियो में फिर मिलेंगे so thank you have a good day to all of you once again